Speaking in Fisk अब हम लोग देखते हैं Fisk में Respiration तो Fisk में जो breathing होता है वो होता है इसके gills के द्वारा ये जो gills है आपका Fisk का इसी के थूरू आपका breathing होता है Fisk में और फिस्ट में जो गिल्स होते हैं वो उसके हेड के दोनों तरफ होते हैं और जो गिल्स होते हैं वो एक गिल्स कभर के द्वारा ढके वे रहते हैं इसलिए उसे आप ऐसे नहीं देख सकते हैं जब तक कि आप उस गिल्स कभर को उठाईएगा नहीं तब तक वो दिखाई नहीं देगा फिस लीपस इन वाटर एंड इस वाटर कंटेंस डिजॉल्ड ऑक्सीजन इन फिस तो रती है पानी में और उस वाटर में क्या रहता हैं उसी ही फिस ग्रहन करता है पर ब्रीफिंग के लिए फिस यूजेज दा ऑक्सीजन विच इन वाटर और ब्रीफिंग में और इस जो है जो वाटर में जो ऑक्सीजन डिजॉल्ब है उसी का उप्योग करता है फिस क्या करती है कि वाटर को अपने मूँब से लेती है । किश्दी जो इंडिल्स में चला जाता है और वह आटर पासेज ओवर जो अफिस अटक्सीजन अपर याटर क्या वाटर आइस दिजॉल्ब में चला जाता है को एक्स्रेक्ट करके बोडी में लेता है और वाटर को बाहर निकाल देता है. The water then goes out through the gill slits hidden under the gill cover. Thus the dissolved oxygen is extracted from water by the fish when it flows over the gills. The extracted oxygen is absorbed by the blood और जो oxygen आपको extract हुआ वो blood के द्वारा absorb कर लिया जाता है and carried to all the parts of the fish और fish के पूरे parts में वो carry होता है. The carbon dioxide produced by respiration is brought back by the blood into the gills for expelling into the surrounding water और फिर respiration के दौरान जो carbon dioxide बनता है वो फिर blood के द्वारा collect किया जाता है और उसे फिर gills के द्वारा बाहर expel कर दिया जाता है, निकाल दिया जाता है. The fish has no lungs like us और fish में हमारी तरह कोई lungs नहीं होता है. The gaseous exchange in fish takes place in the gills. Fish में जो gaseous exchange होते हैं, वो किसके तुरू होते हैं? Gills के तुरू होते हैं. So, the respiratory surface of a fish is the surface of its gills. यह fish में जो respiratory surface है, वो क्या है? Gills का surface. It is a common observation that when a fish is taken out from water, it dies soon. यह देखा गया है कि fish को जैसे ही हम लोग water से बाहर निकालते हैं, वो क्या कर जाती है? Even though there is a lot of oxygen in the air around it, जबकि इस atmosphere में ज्यादा oxygen है, वाटर की तुलना में फिर भी. This is because a fish does not have lungs, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि fish के पास lungs नहीं है, to utilize the oxygen of air, कि air में मौझूद oxygen को utilize कर सके, for breathing and respiration, breathing और respiration के लिए, इसलिए fish को जैसे ही हम लोग water से बाहर निकालते हैं, वो fish क्या करती है? डाई कर जाती है. जाती है